अगर आप हमारे चैनल में नए देखिए, यहाँ पर सब्सक्राइब का लाल बटन है और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। britannia industries limited, हम उस स्टॉक और उस कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे उनकी वेबसाइट पे मैं एक झलक आपको बता दूँ ताकि आपको रिमाइंड हो जाए कि प्रोडक्ट्स कैसे हैं, कंपनी क्या करती है। आज़ादी से पहले कंपनी है और बहुत बढ़िया प्रोडक्ट्स बनाती है, हर घर में खाए जाते हैं। बिस्किट्स वगैरह आप लोग सभी परिचित हैं, आप भी खाते होंगे, ब्रेड्स, बिस्किट्स, बहुत सारी चीज़ें हैं। Fmcg कंपनी है। तो इनके क्यू फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो मुझे लगा कि चलिए आपको दिखा देना चाहिए कि क्या कैसे आए हैं और डिविडेंड अनाउंसमेंट जो हुआ है कितना मिलेगा पर शेयर के हिसाब से। अब हाँ, ये रहा, हम आ चुके हैं britannia industries limited थर्ड में 2019 ग्यारह बज के चौबीस मिनट है और सत्ताईस सौ इकतालीस रुपये करंट भाव चल रहा है। बीएसई पे चवालीस रुपये पचास पैसे की डाउन साइड है। डाउन साइड क्यों है वो भी देख लेंगे हम। फिफ्टी टू वीक लो है छब्बीस सौ अट्ठाईस, मतलब छब्बीस सौ अट्ठाईस है और हाई था इसका चौंतीस सौ सड़सठ, तो मतलब अपने लो के पास पहुंचने वाला है। इतनी बड़ी दिग्गज कंपनी और रिस्क फ्री कंपनी है। 76% बाई it, 21% लोग कह रहे हैं कि सेल it. मार्केट कैप है छाछठ हज़ार तीन सौ तिरासी करोड़ की, ईपीएस है फोर्टी नाइन पॉइंट थ्री सिक्स की, पी है फिफ्टी फाइव पॉइंट नाइन सिक्स की, प्राइस टू बुक है फोर्टीन पॉइंट फाइव फोर की, बुक वैल्यू one eighty nine point nine seven की, डिविडेंड भी पे करती है। डिविडेंड यील्ड जो इसका लास्ट ईयर था zero point four five percent and face value एक की रह गई है। इंडस्ट्री पी से थोड़ी सी कम है, इंडस्ट्री पी फिफ्टी एट पॉइंट ज़ीरो तो अभी अंडर वैल्यू कह सकते हैं। डिलीवरेबल है देखिए थर्टी पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट। हाँ, फाइनेंशियल में आ चुके हैं हम कंसोलिडेटेड, और डेट तो खैर 178 मतलब 178 करोड़ का है, तो डेट यहाँ ना के बराबर है, ज़ीरो मानिए, क्योंकि इसका नेट प्रॉफिट ही देखिए जो मार्च 19 का आया है तो दो सौ चौरानवे करोड़ का, तो चाहे तो एक बार में ख़त्म कर सकती है, तो ये डेट भी कुछ नहीं है, ऐसे ही है। एनीवेज, हम पहले मार्च, हम आपको एनुअल भी दिखाएंगे, year and year on year and quarter के पहले मैं बता दूं, जो क्वार्टर दिसंबर 18 में 2827 करोड़ की नेट सेल्स थी, वो मार्च 19 में आई है 2764 करोड़ की, थोड़ी सी डाउन साइड है। अदर इनकम में भी यहाँ, हाँ, अदर इनकम में बढ़ा था थोड़ी सी, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में जहाँ दिसंबर 18 में चार सौ इक्यावन करोड़ की थी, वहीं मार्च 19 में 436 करोड़ की रह गई, यहाँ भी थोड़ी सी डाउन साइड है। नेट प्रॉफिट में जहाँ 300 करोड़ थी दिसंबर 18 में, वहीं मार्च 19 में हो गई दो सौ चौरानवे करोड़ की, तो थोड़ी सी यहाँ पे डाउन साइड है।
ईयर ऑन ईयर हम कंसोलिडेटेड देख रहे हैं। मार्च जहां 18 और मार्च 19 के हम कंपेयर कर रहे हैं, तो जहां 9,905 करोड़ की नेट सेल्स थी, वहीं 10,973 करोड़ की हो गई। 10%, करीब 11% के आसपास ग्रोथ है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में जहां 1501 करोड़ की थी, वहीं 1733, यहाँ पे भी पंद्रह, साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास अपसाइड है। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जहां मार्च 18 में 1004 करोड़ की थी, वहीं ग्यारह सौ उनसठ करोड़ की होगी, यहाँ भी करीब साढ़े पंद्रह परसेंट की अपसाइड है। और मार्जिन में भी जहाँ पंद्रह, fifteen point zero three percent की थी, वहीं मार्च 19 में हो गई 15.68%, यहाँ भी मार्जिन भी थोड़े से बढ़े हुए हैं। तो ईयर ऑन ईयर इसके बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट्स हैं, लेकिन क्वार्टर में थोड़ा सा इनको झटका लगा है, इस वजह से थोड़ा शेयर प्राइस पे भी दबाव बना है। और अच्छी बात है कि इस कंपनी एक्सेलेंट क्वालिटी की है, सेल्स ग्रोथ 9.85% का है, ये भी अच्छा है। EBIT ग्रोथ 23.63%, क्योंकि इतनी बड़ी कंपनियां हैं, सेल्स ग्रोथ अगर मेंटेन करके आगे बढ़ रही हैं, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात है। और नेट डेट हम देख ही चुके हैं। वैल्यूएशन देखिए, यहाँ पे टू सेवन एट सिक्स के ऊपर एक्सपेंसिव बता रहा है, लेकिन टू अभी भाव चल रहा है two seven three nine, two seven, अब ये अपने fair valuation पे आ गया है। तो ये समय है ख़रीदारी करने का, भर लेने का। भरना इन द सेंस कि एक्चुअली ये थोड़ा सा इसका प्राइस थोड़ा सा है ही, बड़ा प्राइस है, तो जो छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है। लेकिन अगर आप एसआईपी भी कर सकते हैं ऐसी दिग्गज कंपनियों में, तो निडर होके ख़रीदें, महीने के एक दो शेयर ख़रीदें, 10 शेयर ख़रीदें, आपकी क्षमता के ऊपर है। <clears throat> सॉरी, लेकिन ऐसी कंपनियां आपको हमेशा पैसा कमवा के ही मानेंगी। पी रेशियो तो हम देख ही चुके हैं। आर ओ सी देखिए 44.46 का, आर ओ ई है इसका 27.25% का। फाइनेंशियल ट्रेंड फ्लैट्स हैं और रिटर्न हम 10 सालों के देख लेते हैं। 10 सालों में 1625% का ज़बरदस्त रिटर्न है और 5 सालों में देखिए 550% का रिटर्न, ये भी अच्छा है। 4 सालों में फिर 52% का है, ये भी संतोषजनक है। 3 सालों में भी समझिए हम लोग करीब 30% के इस, पर ईयर के हिसाब से भी अगर काउंट करते हैं तो भी संतोषजनक है और म्यूचुअल फंड से ज़्यादा ही है। और 2 ईयर में अगर हमें 54 भी ये भी है, लेकिन एक साल से यहाँ पे रिटर्न अच्छे नहीं हैं। <clears throat> सॉरी, एनीवेज, और शेयर होल्डिंग देखिए एज इट इज़ है, जो दिसंबर 18 में थी और मार्च 19 में भी रही 50.66% की, और शेयर गिरवी नहीं है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं 15.42% के और एफ आई आईज पाँच सौ छियासी एफ आई आईज हैं। देखिए कितने स्मार्ट हैं, इन लोगों को भरोसा है इंडियन कंपनी पे। म्यूचुअल फंड्स 32 स्कीम्स ने इसमें ज़बरदस्त होल्डिंग बनाई हुई है। और पिछले वर्ष जो इन्होंने डिविडेंड दिया था पच्चीस रुपये पर शेयर के हिसाब से दिया था और अपनी इंडस्ट्री में फिफ्थ नंबर पे है, Fmcg कंपनी है। लेकिन मैं आपको बता दूं इस साल कितना पर शेयर दे रही है। देखिए यहाँ पे एक न्यूज़ है, मैं पढ़ देता हूँ सरसरी तौर पे। The board of directors of Britannia industries limited its meeting held on May 1st, 2019 has recommended dividend for the financial year ended March 31st, 2019 at 15%, यानी कि पंद्रह रुपये पर इक्विटी शेयर ऑफ ईच, मतलब पर शेयर के हिसाब से पंद्रह रुपये पर शेयर के हिसाब से मिलेगी इनकी एनुअल जनरल मीटिंग में कहा गया है, जो कि 9 अगस्त को संपन्न होने वाली है। The dividend if declared will be paid dispatched on और बिफोर तो 21 अगस्त, मतलब 21 अगस्त से पहले पे कर दिया जाएगा। तो जो ऑलरेडी होल्डर्स हैं, जिनके पास एग्जिस्टिंग शेयर्स है, तो उनको ये डिविडेंड मिलेगा, टैक्स फ्री डिविडेंड है। और जो लेना भी चाहें तो वो भी ले सकते हैं। और मैं कहूँगा कि Britannia जैसी इंडस्ट्री, सेफ कंपनी, ज़बरदस्त कंपनी और लिया जा सकता है। और एस आई पी करते रहें, भरे रहें। मैं मुझे बस यही बताना था आज। Thank you for watching this video दोस्त।